क्या है आध्यात्म दर्शन, चिंतन धारा, विद्या या संस्कृती की परंप्रागत विरासत आध्यात्म दर्शन यानी जीवन का शाश्वत सत्य मानव जीवन से जुड़े शाश्वत सत्यों को जानिये और समझे उपासक डॉक्टर सोहन राज तातेड से हमारे खास कारिक्रम आत्म विज्ञान में आत्म विज्ञान यानी सही दृष्टी, सही सोच बाई और बैनों, मात्री सक्तिको नमन चैनल 24 प्लस न्यूज के विशेश आध्यात्म कारिक्रम आत्म विज्ञान, साइंस अप्धी सोल में आपका हाद दिख स्वागत अभिनंदने सदकार है Science of the Soul के अंतरगत हम सही द्रस्टी, सही सोच, राइट वीजन, राइट थिंकिंग के तहे चलते हैं और प्रति दिन इसके अंतरगत नए नए विशे लेकर के आपकी द्रस्टी को खुला करते हैं हम नहीं तो ना तंतर करते हैं, ना मंतर करते हैं, ना कोई किरिया करते हैं, कोई कांड करते हैं, आपकी द्रस्टी को बदलने की बात करते हैं Positive Thinking की बात करते हैं, यही हमारे Science of the Soul का उद्श्य है हम सनातन सत्य की बात करते हैं कुद्रत के कानून की बात करते हैं जो सब पे समान रूप से लागू है कुद्रत के कानून का किसी को कोई पक्षपात नहीं 84 लाग जिवायों नहीं साथ अरब की जन संक्या पर कुद्रत का कानून एक सा लागू होता है उस कुदरत के कानून को आपके सामने प्रसुत कर रहे है तो आज का हमारा विश्य है करम बंधन का कारण राग और देश बाई और बैनों इस दुनिया के अंदर इस ब्रह्मांद के अंदर कोई शुद्धी नहीं 84 लाग जीवायोने शुद्ध है और हमारी स्रस्टी शुद्ध है हमारी नेचर शुद्ध है हमारी प्रकरती शुद्ध है सारा कुदरत सुद्ध है सभी व्यक्ती जो है निर्दोश हैं तो फिर दोश कहा हैं अगर सभी निर्दोश हैं सभी पवित्र हैं तो ये बुरी चीजे क्यों पैदा होती है वो ही आज हम बताने आए हैं कि ये करम क्यों बनते हैं ये करम एक अशुद्धी है ये करम एक रज है जो की हमारे साथ जुड़ गई और हमको भववांतर के अंदर जो है हमको भटकाती है तो इसके कारणों का पता लगाना चाते हैं तब ही हमारा निवान होगा इसका केवल और केवल एक ही कारण है वो है राग और देश इसको अगर हम एक शब में कहें ये कशा है ये मो का संसार है ये मो का वट वरक्ष है मो हो जड में है और वटवरक्ष के अंदर सारी बुराईया हैं, तेनिया हैं, पत्ते हैं, कौन से प्रानाती पाफ, मर्शावाद, अदत्ता दान, मैतुन, परिग्रे, क्रोध, मान, माया, लोब, राग, देश, कले, अब्याक्यान, पैशुन्य, परपरिवाद, रती, अर्ती, माया, मर्शा, मित्यादर्शन, शल्लिपाफ, ये तो मुख्य रूप से अठारा गिने गए हैं हमारी भारती संस्कृती के अंदर, ये अठारा सो हो सकते हैं, अठारा हजार हो सकते हैं, जैसे कि एक वटवरक्ष के अंदर, टैनी पे जितनी डाल और पात पात होते हैं, उसी तरीके से ये तो क्रोध, मान, माया, लोब, ये चंडाल चौकडी है, ये रागदेश का जगत है, ये चंडाल चौकडी के अंदर, आपस में इसका जन्म जन्मांतर से, ऐसा एग्रीमेंट है, कि एक घुश जाओ, हम तीन दिखेंगे नहीं, आटोमेटिकली तीन तुमारे पीचे-पीच वो कहते हैं यूनिबिल्ट हैं, आजकल हमारे फ्री जाते हैं, टीवी आते हैं, एलेक्टिक अैप्लाइंस से चाते हैं, उसके अंदर जो वोल्टेज का अपडाउन करने के लिए यूनिबिल्ट सिस्टम आता है, हमारे सरीर में भी प्रकृति New Built System लगा के रखा है, कि तु तभी मनुशी की उमर सो वर्स गिनी गई है वो उसको प्रोटेट करती है उसको बचाव करती है तो मैं बता रहा था कि ये तीन यूनी बिल्ट होते हैं इसके साथ में इसलिए कुल हो गए एक को निमंतर्ण मत दो चार नहीं आएंगे एक निमंतर्ण दोगे तो तीन अदर्श रूप से सुख्ष रूप से चारों आपके सामने हाजिर होंगे मैं आपको बताना चाहता हूं कैसे आजिर होते हैं देखिए जो करूद करने वाला उसके साथ मेहंकार भी होगा माया भी होगी और लोब भी होगा देखिए एक व्यक्ती करोद करता है तो वो करोद क्यों करता है उसका कारण यह है कि जिसके उपर करोद करता है कहीं न कहीं वो या तो एहंकारी है उसमेहंकार का भाव है कि वो नीचे वाला जो है या तो उसे निम्न है या उसे उपर वाला है इसी कारण उसको क्रोध आता है और व्यक्ति जो है माया क्रोधी व्यक्ति माया क्यों करता है क्योंकि वो क्रोध से जुड़ा हुआ चल कपट है लोब भी उसे जुड़ा हुआ तो चारों सै पाटी है और ये चारों ही मिलकर के राख द्वेश बनाते हैं और केवल दुनिया के अंदर करम बंधन का कारण एक ही है। इसलिए हमारे सभी धर्म शास्त्रों ने जो है एक ही बात, एक सरुमान्ने सिद्धांत भारत के नई पूरे विश्व के जितने भी धर्म ग्रंथ है, उन्होंने यही कहा है कि जो करम बंधन का कारण है, कि रागदेश कौमन है रागदेश को विजय कर लिया जाता है तो करम का एक एक परमानू शुद्ध हो जाता है और वो व्यक्ति परमात्मा बन जाता है चाहे कोई व्यक्ति हो कोई जरूरी नहीं है कि व्यक्ति इस जाती का हो इस जाती का हो हर व्यक्ति को पर्मात्मा बनने की योग गिता उसमें है परंतु वो पर्मात्मा कब बनेगा कि रार देश के एक एक परवानों को शुन्य कर देगा देखिए हमारे कहीं पर भी घाव हो जाते हैं तो उसके उपर हम बेंडीन लगाते हैं उसे घाव भरता जाता है अगर घाव के अंदर पस बिल्कुल नहीं होती है तो चमडी नहीं आजाती है और अगर उसके अंदर एक भी परमाणू पसका रह गया तो वहाँ वो दर्द करेगा और वो जाकर फिर पसको बना देगा एक भी परमाणू नहीं रखना है नहीं चमड़ी आने जग उसको निकाल फैकना है इसलिए एक भी रागद्वेश का परमाणू बाकी है तो हम मुक्ति को नहीं जा सकते हैं ये समझने की बात है क्योंकि उसका जनक जो है ये रागद्वेश है ये राजदेश दो चस्में हैं ये दो जो हम चस्मे के ग्लास लगाते हैं ये दो कलर्णड ग्लास है वो कलर्णड ग्लास क्या कहते हैं पीले हैं पीला दिखाई देता है काले है तो काला दिखाई देता है हरे है तो सामने वाला हरा दिखाई देता है सावन के गदे को हमेशा हरा हरा दिखाई देता है क्यों दिखाई देता है कि उसके अंदर जो हरा पन है उसकी आँखों में पीलिया वाले को हर चीज पीली पीली नजर आती है क्योंग उसको चश्मा पीला चट गया होता ती राग दूश है जो प्रियता अप्रियता के दो चश्में है लाइक और डिसलाइक मैं इसको लाइक नहीं करता और मैं इसको जो है मतलब डिसलाइक करता हूँ इसको लाइक करता हूँ ये जो है वो रागदेश है उसके इस्तान पर अगर हम करम मंदन नहीं करना चाहते हैं तो रागदेश से ह वो तीसरा नेत्र जो राग देश के दो नेत्र हैं तीसरा नेत्र खोलिए शीव जी का त्री रत्न खुल गया था उसी तरह के से आप जो है त्री नेत्र खुल गया था तीसर थर्ड आई खोलिए वो थर्ड आई क्या है समता की आई है सब को समान समझो सब को आत्मवत समझो सब को जो है एक जीवित प्राणी रूप में जैसा मैं हूँ वैसा समझो अपने जैसा समझो बेद भाव मत करो सब के साथ में इस पूरे ब्रह्मांड के सब जीवित प्राणीयों के साथ में समभाव रखो एक सा भाव रखो राग द्वे सा ग्लास मत लखाओ संभाव रखो और त्री नेतर का थर्ड आई का संभाव रखो तो ऐसी स्तिती में करम बंदन नहीं होंगे बड़ी सीधी सीधी गणित है सीधी सीधी अर्थमेटिक है कोई भी इस दुनिया में ऐसा तक तो नहीं है जो कि आपको रुला सकता है सिर्फ राग द्वेस रुलाता है अब देखिए कि ये करम बंदन कैसे होते है मैं इस करम बंदन की प्रिक्रिया में जाता हूँ तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारा जो आत्मों तत्व है उसके साथ में कारमन शरीर है उसके अंदर राग द्वेश है ये राग द्वेश है बाहर के राग द्वेश को इन्वाइट करता है और उसके साथ में जमा होता रहता है और ये बढ़ता रहता है और इसका समय होता है इसका समय आने पर ये रागद्वेश उदे में हो करके और डिस्चार्ज हो जाता है जड़ता रहता है उसको निर्जरा का जाता है और नया जुड़ता रहता है रागद्वेश तो ये प्रिक्रिया चलती रहती है तो ये प्रिक्रिया राग्दिश पैदा कैसा होता है देखिए मान लीजिए हम धन कमाने के लिए व्यापार करते हैं तो व्यापार करने पर जो है हमारे क्या है कभी अच्छा मुनाफा हो गया हम बहुत प्रसन हो गए आनंदित हो गए ये नॉर्मल बात हो जाता है वक्ती और जब हमें कोई घाटा लग गया तो हम द्वेश में चले गए हम पार्टियों को जो है वो दोश देने लग गए करमचारियों को दोश लगने लग गए जबकि बेचारे सभी काम कर रहे थे भाग्यवस पापो दे की वज़े से वो घाटा हो गया और उसके हम राग द्वेश करने लग गए और उसकी जगे पर अगर हम चिंतन करें कि भई पैसा आया है वो पुन्यों दे से आया है पैसा जा रहा है पापो देश आ रहा है तो आप न तो राग के स्वाज जुड़े न द्वेश के साथ जुड़े जब दोनों से जुड़ाव नहीं होता है तो हम संभाव की स्तती में रहते हैं संभाव का मतलब है दोनों एक सा समझो सर्दी है गर्मी है अनुकूलता है प्रतिकूलता है अच्छा है बुरा है सबको एक सा समझो तो करम का बंदन नहीं होगा और करम का बंदन नहीं होकर के हमारे भाव सुन्दर रहेंगे ग्याता दर्ष्टा भाव में रहेंगे हम अकरता पद में रहेंगे तो भीतर हमारा जो कार्मन शरीर है वो विलीन होता रहेगा और हमारे करम ख़पते रहेंगे नए करमों का बंदन नहीं होगा तो रागद्विश को हमें अच्छी तरह से समझना है कि रागद्विश कैसे होता है मान लेजिए आपके दो पुत्र है एक पुत्र आपका आग्या कारी है वो आपको प्रिय लगता है और दूसरा जो पुत्र है वो आपके आग्या का पालन नहीं करता है वो सकता है पूरु जर्म के संसकार हो कि आपको आग्या का पालन नहीं करता है तो उसके परतिया आप द्वेश रखते हो लेकिन उसके उपर द dressed रखने के आवश्रता नहीं है दोनों को समान समझो आप सेवा को भी एक सा समझो दोनों को एक सा समझोगे तो आप से कोई अलग नहीं होगा और आप में राग देश की प्रयोड़ती नहीं आएगी आप कदम कदम पर देखते रहिये आपके अंदर राग देश कहां जुड़ रहा है कशाय कहां जुड़ रहे है आपके भाव कहां बिगड़ रहे है वही करम बंदन का कारण होता है अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये करम बंदन करम करम है क्या आकर करम क्या है करम पौदगलिक होते हैं इस पूरे ब्रमांड के अंदर करम के परमानू फैले हुए हैं करम के परमानू दो तरह के होते हैं एक तो अस्ट इस्पर्शी होते हैं एक चतु इस्पर्शी होते हैं जो अस्ट इस्पर्शी करम के परमानू होते हैं उसे अनू बनता है उसे सारा जड़ पदार्थ बनता है और उसे सारा मेटर बनता है और जो आपके जो है छोटे जो जो चतुस परशी होते हैं वो विज्ञान की बासा में मास लेस पार्टिकल कहे जाते हैं वो कार्मन शरीर की रूप में करम सरी की रूप में हम कौसमोस से ल तो द्वेश के प्रमानु आकर्शित होंगे रागद्वेश नहीं किया तो कोई प्रमानु आकर्शित नहीं होंगे और प्रमानु हमारे भीतर एकत्रित नहीं होंगे हमारे भीतर रागद्वेश है वो ही हमको बढ़का रहा है और वो ही करम रूप में है कर्म कहिए, रागदेश कहिए, कशाय कहिए ये सब जो है प्रयावाची शब्द है ये अलग-अलग नहीं है ये हमारा कार्मन सरीर है, लिंग सरीर है, खौजल बोड़ी है और वही बंधन करता है उसके बंधन के लिए हमें संभाव रखना है हम अगर मान लोग गीता की भासा में बात करें तो गीता में भगवान क्रशन निश्काम कर्म की बात कही है निश्काम कर्म कार्थ क्या है, कि आपको जीवन मिला है आपको कर्म करना पड़ेगा, कर्म साथ में लेके आए आप कर्म करते रहिए लेकिन फल के इच्छा मत कीजिए फल के जहां इच्छा करते हैं राग द्वेश जुड़ताते हैं और फल के इच्छा नहीं करते हैं तो हम संभाव में रहते हैं भगवान कृश्ण ने जब अर्जुन ने जो है वो अठारा दिन तक युद्ध चला ये जो कुरुकशित्र के अंदर माँ भारत अठारा दिन चला कोई नहीं चाहता था कि माँ भारत का युद्ध हो सब को ध्यानता विनाशकारी होगा नेती का योग था दुर्योदन की जिद्ध थी दुर्योदन की जिद्ध की और नियती के कारण विश्व पिता माँ दुर्वनाचारी ने प्रयास की आयुद्ध को नहीं रोक सके क्रश्न भगवान दूत बनकर के गए पांड़मों की तरफ से शांती दूत और उसको जो है दुर्योदन को कहा कि पांच भाई ये तुमारे पास में इतना पूरा समराज्य है एक एको एक गाउं दे दो संतुष्टी हो जाएका उनका आसरा हो जाएगा वो रहने के लिए इस्थान हो जाएगा लेकिन उसने कहा दुर्योदन ने कि मैं तो एक सुई की नौक जितना इस्थान पांड़ों को नहीं दूँगा और करशन भगवान के इंसल्ट की उनको चलिया बोला उनको जो गालियं दी करशन भगवान क्या कर सकते थे वो तो भगवान थे तो आखिर ये युद्ध हुआ जब युद्ध के मैदान के अंदर अरजुन खड़ा हुआ और सारती थे निहत्ते बिना कोई अस्तस्त के सारती करशन भगवान थे और वो नट गया मना कर दिया मेरे सामने विश्यू पिता मैं है मेरे गुरू दरचड ये ताउ है मामा है चाचा है नाना है भाई ये मैं किन से युद्ध करूँ मेरे लोगों से युद्ध करूँ तो उन्होंने अठारा दिन तक प्रति दिन उन्होंने जो है निश्काम करम का फॉर्मूला बताया साइंस अफ सोल का फॉर्मूला बताया तुम आविनाशी शोल हो और तुम ख्षत्री हो तुमने इस युद्ध को invite नहीं किया है ये युद्ध तो नियती का योग है जो ये युद्ध हो गया अब तुम ख्षत्री हो पीड़ नहीं दिखानी जाए तुम निश्काम करना चाहिए तुम जो अगर कोई भी बान कि मेरा विराठ सरूफ या है तो उन्होंननको नमन किया बग्वान कृष्ण के विराठ सबू को इतने बड़े स्वार्ति ग्यानी मेरे साथ में और उसने जो है कहा कि युद्ध कर रा है बग्वान कृष्ण कर रहा है तुम अर्जून नहीं हो तुम तो शुद्ध आत्मा हो तुम तो एक आत्म तत्थ हो विनाशी तत्व हो ये जो युद्ध जुड़ा हुआ है ये इसका कर्म है अर्जुन का वो करना पड़ेगा तुम इसके अच्छे बुरे के लिए बिलकुल दोशी नहीं हो तुम तो भेद विग्यान रख करके और आत्मा की साक्षी से अलग रह करके अर्जुन रूपी सरीर को युद्ध करने दो अठारा दिन में अठारा अध्याय बताए गए अठारा शिक्षाय दी छे शिक्षाय ती वो बना जो है कर्म योग दूसरे चह दिन की चह शिक्षाएं बड़ी बड़ी सिक्षाएं जो दी गई है वो उसके बाद में बना भक्ती योग और तीसरा चह शिक्षाएं ज्यान योग यठारा दिन के जो कर्म, भक्ती और ज्यान योग क्योंकि राग द्वेश रहित हो करके उसने युद्ध किया निश्काम रूप से बिना फल की इच्छा किये हुए तो हमें भी इस जीवन के अंदर विदे बनना चाहिए राजा जनक विदे थे राजा जनक जो है विदे कार्थ वाव राग द्वेश मुक्त थे वो जो भी कारे कलाब करते वो कहते है कारे शरीर कर रहा है ये जनक कर रहा है मैं जनक नहीं हूँ मैं तो आत्मा हूँ मैं हकरता हूँ मैं करने वाला नहीं हूँ करने वाली विवस्ते सक्ती करवा रही है ये जो है स्रस्टी करवा रही है ये कुदृत करवा रही है कुदृत के कानून के ते संजोग इकटे हो रहे है काम हो रहा है मैं ते से बिन्न हूँ विदे रहे राग देश रही तो होने पर जो हम जो है अगर मालो जो है इसकी द्वेत अद्वेत की बात करें तो द्वेत अद्वेत के अंदर वो भिन रहे और वो जीवन मुक्त रहे और उनका जब जीव शान्त हुआ तो जीव मुक्त होकर के राजा जनक मुक्ष कामे हुए ये सारा जो है वेदानत है तो इसलिए हम ये बात के रहतिक राग द्वेश करम मंधन का कारण ये है और ये नहीं है तो ये बनतानी मैं आपके गुधान देना चाहता हूँ कि एक चिकनी मीटी का गोला है उस गोले को आप दिवार पे फैंकिए चिकनी मीटी तालाब की है जो जिस्से की घड़ा बनाया जाता तुरूंत दिवार के चिपक जाएगी और एक बालू का गोला फैंकिए जो है आप दिवार पर बालू का गोला नीचे पड़ जाएगा क्योंकि उसमें बांडिंग कैपेसिटी नहीं है जो चिकनी मीटींग में बांडिंग में चिपक गया बालू में बांडिंग नहीं है चिपकाने गिर गया उसलिए सारे जीवन के कर्म करिए लेकिन रागद्विश मुक्त होके करिए रागद्विश मुक्त का मतलब ये ग्याता दर्ष्टा बावसे करिए ये मानिए कि ये काम करने वाला शरीर है ये करने वाला है ये भोगने वाला है मैं ये नहीं हूँ तो ऐसा चिंतन करेंगे तो रागद्विश पैदा नहीं होगा सारे काम दुनिया के कर रहे हैं उसके करम का बंदन नहीं होगा कैसा विच्चितर सिद्धानत है सब कुछ करने के बाद भी करम बंदन नहीं होता है और एक राग दूश का भाव रखते हैं ग्याता दर्श्टानेर करता भाव है कुछ भी नहीं करते है करम बंदन उनका जारी रहता है हर वक्त करम बंदन रहता है इसलिए हमारा science of the soul कहता है आप अ करता रहिए, आप ग्याता दश्टा रहिए, आप अलग रहिए, आप भेद विज्ञान कीजिए तो आपके करमों का बंदन नहीं होगा अब भाईयों हम आपको बताना चाहते हैं कि रागद्वेश न रखने से रागद्वेश रखने से करमों का बंदन तो होता ही है लेकिन करम बंदन के effect क्या आएंगे हमारे जीवन में अगर हम रागद्वेश रखते हैं तो क्या effect आएगा, रागद्वेश नहीं रखते हैं तो क्या effect आएगा, इसका हम judgment करते हैं देखिए हम ज़्यादा समय परिवार के साथ जुटाते हैं परिवार में पुत्र होता है पतनी होता है बेटा होता है पोता है एक से तो हम बहुत प्रेम करते हैं वो हमारा राग हो गया एक से हम घ्रणा करते हैं तो जिससे हम घ्रणा करते हैं वो हमारे प्रति अब आदर का बाव रखेगा और जिसके प्रतिरा करते हूं आदर का बाव रखेगा चाए बेटे के प्रति करो चाए बहु के प्रति करो तो उससे क्या हो का वे मनश्य पहलेगा और आप जो है वो समता की जो है वो साधना से काम करो आप तो देखो कि ये परिवार जो मुझे मिला है ये बड़ी-बड़ी पार्टियें हैं भाई और मैंनों आपका बहुत-बहुत धन्यवाद आपको साइंस अपती सोल में जीवन के सुत्र मिल रहे हैं इन सुत्रों को आप पालन करोगे हरद्यंगम करोगे बड़े सीधे सादे तपे तपाए अनुभव के सुत्र है ना कोई किताबी ग्यान है ना कोई किताब का रेफरेंस है भीतर से क्या आ रहा है हमारे केंदर में जो प्रभू बैठा है साइंस अब दी सोल का सेंटर है प्रभू है, सोल है वो क्या बता रहा है वो इस वानी से बाहर आ रहा है आप तक पहुँच रहा है और सब हम एक से हैं इसलिए जो मुझे बाहरा है निश्चित रूप से आपको भाएगा आप देखते रहे आपके प्रती मंगल भावना शुक्का आपना आपका जीवन आनंद मैं हो, मंगल मैं हो कल्यान मैं हो और आप अपने जीवन का गंतव्य सिद्ध, बुद्ध, मुक्त बने आपके प्रती मंगल में आत्म विज्ञान में आत्म विज्ञान यानी सही दृष्टी सही सोच